हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप? एक बार फिर मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Dinesh kumar और आज जो मैं आपको एक नए टॉपिक जो है आपको मैं बताने जा रहा हूं, तो वो जो टॉपिक है anticoagulant. बहुत से लोगों ने सवाल भी किया था anticoagulant के बारे में और serum और plasma. तो दो टॉपिक जो है मैं आपको इस वीडियो में जो है आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। और सबसे पहले जो है मैं आपको anticoagulant के बारे में बता देता हूँ कि anticoagulant होता क्या है, है ना। तो बेसिक तो जब और उसके बाद जो है मैं कुछ और वीडियो भी आपको जो है शेयर करूंगा आपके साथ, तो उसमें जो है ब्लड कलेक्शन, तो उसमें जो है और डिटेल जानकारी आपको इसके बारे में दे दूंगा। तो सबसे पहले जो हम बात करते हैं anticoagulant की। तो anticoagulant जो है क्या होता है बेसिकली, इसका जो डेफिनेशन जब हम बात करते हैं तो जब हम ब्लड को जो है बॉडी से बाहर जब हम निकालते हैं तो क्या होता है, ब्लड जो है जमने लगता है या क्लॉट होने लगता है। तो उसको जो है रोकने के लिए, जो ब्लड जम रहा है या क्लॉट हो रहा है उसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं, anticoagulant यूज करते हैं। तो anticoagulant एक केमिकल एजेंट होता है, है ना। तो ये क्या करता है, ब्लड को जो है क्लॉट होने से रोकता है। जैसे ही हम ब्लड को बॉडी से बाहर निकालते हैं तो ब्लड को जो है क्लॉट होने से रोकने का काम कौन करता है, anticoagulant. तो उसी को जो है हम anticoagulant बोलते हैं। तो अलग अलग प्रकार के anticoagulant जो है होते हैं। जैसे हमारे बॉडी में जो anticoagulant है, हमारे बॉडी में ब्लड फ्लो हो रहा है, है ना, ये बह रहा है, तो उसको जो है जमने से रोकने के लिए जो है कौन सा नेचुरल anticoagulant है, हेपेरिन, है ना, उसका नाम हेपेरिन है, जो हमारे बॉडी के ब्लड में जो है प्रेजेंट होता है, उसको नेचुरल anticoagulant बोलते हैं, जो हमारे बॉडी में ऑलरेडी प्रेजेंट है। इसके अलावा अदर जो बाहर जो anticoagulant हम यूज कर रहे हैं, है ना, ब्लड को क्लॉट होने से रोकने के लिए उसको जो है anticoagulant देते हैं। तो वो अलग अलग टाइप्स के जो है anticoagulant हम यूज करते हैं लैब में, है ना। तो कुछ एंटीकोगुलेंट्स के बारे में जो है मैं आपको बता देता हूँ, और उसके अलावा ये जो है पूरा टॉपिक जो है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा ताकि आपको जो है पूरा क्लियर हो जाए, है ना। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ जो कुछ वाइल्स जो है मेरे पास रखे हुए हैं, जिसमें हम ये आपको दिखाई दे रहा है, एक रेड कलर का है, है ना, और एक ये। तो इसमें जो है रेड कलर का जो ये वाइल है, वाइल के बारे में भी आपको मैं डिटेल में जो है दूसरे वीडियो में बता दूंगा कौन सा वाइल कौन से जो है टेस्ट के लिए परफॉर्म होता है और किसमें कौन सा anticoagulant यूज होता है। तो ये जो वाइल आपको रेड कलर का दिखाई दे रहा है, इस ये इसको प्लेन वाइल बोलते हैं, इसमें कोई भी anticoagulant यूज नहीं होता है, प्लेन है ये। और ये जो है E D T A vial बोलते हैं इसको, है ना, एथिलीन डायमीन टेट्राएसिटिक एसिड। तो ये जो E D T A vial है, है ना, तो इसमें E D T A anticoagulant use है। जब आप इसमें ब्लड कलेक्ट करोगे, है ना, और उसके बाद अच्छे से जब आप इसको मिक्स करोगे, मिक्स करने के बाद इसमें जो anticoagulant यूज हुआ है, है ना, वो जो है ब्लड को क्या नहीं होने देगा, क्लॉट नहीं होने देगा।
जस्ट अपोजिट ये जो रेड कलर का है, इसमें जब आप ब्लड कलेक्ट करोगे तो इसमें जो है ब्लड क्या हो जाएगा, क्लॉट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें anticoagulant यूज नहीं हो रहा है, है ना। तो ये जो हो गया बेसिक जो मैं आपको anticoagulant का डेफिनेशन बता दिया। अब अलग अलग प्रकार के जो anticoagulant अलग अलग टेस्ट के लिए हम जो यूज करते हैं, है ना, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। दूसरा जो सवाल मेरे को कुछ लोगों ने किया था वो है serum और plasma के बारे में, है ना। तो दोस्तों serum और plasma क्या होता है, दो वाइल मैंने इसलिए लिया क्योंकि दोनों में जो है अलग अलग चीज़ें आपको मैं आपको अच्छे से बता दे रहा हूँ। जो इमेज आप देख रहे हैं उसमें भी serum और plasma के बारे में अलग अलग जो है दिखाया गया है, उसको आप पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले जो ये प्लेन वाइल है, जब आप इसमें ब्लड कलेक्ट करोगे, है ना, जब आप ब्लड कलेक्ट करोगे इसमें तो क्या होगा, ब्लड कलेक्ट करने के बाद इसको आप रख दीजिए तो इसमें जो है दो चीज़ें आपको दिखाई देगा। सबसे पहला नीचे जो है रेड कलर का, ऊपर जो है वाइट स्पॉट दिखाई देगा। तो दो पार्ट्स में जो है डिवाइडेड हो जाएगा। तो नीचे जो है पूरा ब्लड सेल्स होता है और ऊपर का जो होता है वो serum बोलते हैं उसको। इसमें anticoagulant नहीं है, जिसमें anticoagulant नहीं है वो serum है। ऊपर का जो सुपरनेटेंट जिसको बोलते हैं, दो पार्ट्स होते हैं सुपरनेटेंट, है ना, तो उसको जो सुपरनेटेंट जो पार्ट है या ऊपर का जो पार्ट है, है ना, उसको हम क्या बोलेंगे, serum बोलेंगे। और नीचे का जो ये जमा हुआ है उसको हम क्या बोलेंगे, पैक्ड ब्लड सेल्स, जो हमारे नेचुरल जो ब्लड होता है उसमें जो है प्रेजेंट होते हैं। तो ये हो गया हमारा serum. जस्ट अपोजिट इसके ये जो वाइल है हमारे पास, इसमें क्या है, anticoagulant है, है ना। जब anticoagulant वाले वाइल में आपने ब्लड को लिया है तब क्या होगा, इसमें अलग अलग रीजन्स जो है आपको दिखाई देगा, है ना। तीन रीजन जो दिखाई देते हैं बेसिकली इसमें। तो सबसे पहले ऊपर वाला जो सुपरनेटेंट होगा उसको हम plasma बोलेंगे, उसके जस्ट बीच में है ना, और नीचे जो है पैक्ड सेल्स होते हैं और बीच में जो है बफी कोड होता है, है ना। तो तीन रीजन इसमें दिखाई दे, ऊपर वाला plasma, बफी कोड, फिर नीचे का जो है पैक्ड सेल, है ना। तो इस तरीके से जो है इसमें अलग अलग रीजन्स होते हैं। तो ये जो serum होता है, serum से अलग टेस्ट लगते हैं, जैसे biochemistry में कुछ serum के टेस्ट लगते हैं, है ना, उसके बाद plasma से भी कुछ टेस्ट लगते हैं। तो ये दोनों चीज़ें जो अलग अलग, तो कंफ्यूज नहीं होना है, serum और plasma दोनों क्या है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, है ना। तो प्लेन वाइल जो इसमें आपको ऊपर सुपरनेटेंट मिलेगा वो क्या होगा, serum होगा। anticoagulant वाला वाइल जो सुपरनेटेंट उसमें आपको प्राप्त होगा उसको क्या बोलेंगे अपन, plasma बोलेंगे, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया। उसके अलावा जो मैंने आपको anticoagulant के बारे में बताया है ना, तो anticoagulants आप अच्छे से पढ़ना, डेफिनेशन मैंने आपको बता दी है। बाकी इसके बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ भी होते हैं और इसका पर्पस क्या होता है यूज करने के लिए, जो हम टेस्ट डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के टेस्ट जो है हम परफॉर्म करते हैं लैब में, है ना, तो उसके लिए अलग अलग प्रकार के जो है anticoagulant हम यूज करते हैं ताकि ब्लड जो है क्लॉट ना हो और उससे हम टेस्ट क्या कर परफॉर्म कर सकते हैं, है ना। और जो है इसमें प्रिजर्व करने के लिए भी anticoagulant यूज करते हैं। जैसे आप जो है ब्लड बैंक में जब काम करेंगे तो ब्लड बैंक में क्या करते हैं, ब्लड कलेक्ट करने के बाद उसको क्या करते हैं, स्टोर करके रखते हैं ना। स्टोर करके जब हम रखेंगे तो क्या है, ब्लड क्लॉट नहीं होना चाहिए। तो ब्लड क्लॉट नहीं होना चाहिए, उसके लिए क्या यूज करेंगे, anticoagulant, है ना। तो anticoagulant उसके लिए भी हम यूज करते हैं, प्रिजर्वेशन ऑफ ब्लड, ब्लड को प्रिजर्व करने के लिए, है ना, बहुत दिन तक रखने के लिए, तो उसके लिए जो है हम anticoagulant यूज करते हैं। दूसरा जो है इसकी प्रॉपर्टीज आप पढ़ लीजिएगा, है ना, इमेज मैंने दिया है उसमें जो है आपको पूरा लिखा हुआ है, तो वो जो है शॉर्ट में है, बाकी आप बुक रेफर करते हैं तो उससे भी आप पढ़ सकते हैं, है ना। प्रॉपर्टीज़ बहुत सारी हैं उसकी, है ना। जैसे एक दो प्रॉपर्टीज़ मैं आपको बता दूं, जैसे सॉल्यूबल ऑफ ब्लड, जो तो ये ब्लड में क्या होता है, अच्छे से घुल जाता है, है ना। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़, एरिथ्रोसाइट जैसे काउंट जो होते हैं ना, उसको इंक्रीज नहीं होने देता या डिक्रीज नहीं होने देता। आर बी सी जैसे रहता है, है ना, रेड ब्लड सेल्स, उसका जो है साइज को ये बदलता बदलने नहीं देता है, जो साइज रहता है वही साइज में प्रिजर्व करता है या रखे रखता है। तो इस तरीके से जो है मैंने आपको बता दिया कि anticoagulant और serum और plasma. यदि कोई सवाल है तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, है ना। मेरे चैनल को आप लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि और भी जो है लोगों को इस चैनल के बारे में जानकारी दें, ताकि जो है मैं जो है आपको और भी वीडियोस, यदि आपको लगता है कि किसी टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो आप बेशक कमेंट बॉक्स पे आप कमेंट कर दीजिए, मैं जो है उस टॉपिक पे वीडियो बनाकर आपको जो है जानकारी देने की कोशिश करूंगा। दोस्तों मेरा वीडियो ये कैसा लगा, कोई सा भी आपके मन में यदि सवाल है तो आप सवाल करिए, मैं आपको जो है उसका जवाब दूंगा।